जीवन में दुख का क्या मतलब है? ये कहानी है गौतम बुद्ध और उनके कुछ शिष्यों की। एक बार गौतम बुद्ध और उनके शिष्य एक वन से गुजर रहे होते हैं। बहुत देर वन में चलने के बाद बुद्ध और उनके सभी शिष्य एक विशाल पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। उस पेड़ के नीचे एक अलग सी शांति थी। सभी लोग उस शांति को अनुभव कर रहे थे। कोई भी एक शब्द नहीं बोल रहा था। चुपचाप सब उस शांति का अनुभव कर रहे थे। कुछ देर बीतने के बाद गौतम बुद्ध के एक शिष्य ने कहा कि बुद्ध, मैं आपसे एक प्रश्न पूछना चाहता हूँ। शिष्य बोला, बुद्ध, मैंने कभी भी आपको दुखी नहीं देखा है। आपके चेहरे पर हर समय एक अलग सी मुस्कुराहट रहती है, हमें भीतर तक आनंद देती है वो मुस्कुराहट। आपके चेहरे पर एक अलग सी चमक है जो हमें दुखों से कोसों दूर करती है। पर मैं ये जानना चाहता हूँ कि मेरे भिक्षु बनने से पहले मेरे जीवन में बहुत सारा दुख था, जिसके कारण ही मैं भिक्षु बना। पर मैं अभी तक नहीं जान पाया हूँ कि दुख है क्या। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वास्तव में दुख क्या है? बुद्ध मुस्कुराते हैं और अपने भिक्षु से कहते हैं, दुख कुछ भी नहीं, दुख तो सिर्फ एक विचार है। सभी लोग सुनकर चौंक जाते हैं और बुद्ध से पूछते हैं, परंतु बुद्ध, विचार तो आते जाते रहते हैं, आते हैं विचार और चले जाते हैं, पर दुख एक बार आता है तो जाने का नाम नहीं लेता। बुद्ध कहते हैं, मैं तुम्हें एक छोटी सी घटना बताता हूँ। एक नगर में एक धनी सेठ रहता था। उसके पास एक वफादार नौकर था। वो सेठ अपने नौकर पर बहुत विश्वास करता था। अपने नौकर की मतलब सारी बातों को वो मानता था और कभी भी वो अपने नौकर पर शक नहीं करता था और सही भी था, क्योंकि वो जो नौकर था वो काफ़ी ईमानदार था। एक बार उस सेठ को किसी काम से बाहर जाना पड़ता है। दो तीन दिनों के बाद जब सेठ वापस लौटता है तो एक कीमती सामान लेकर आता है। वह उस कीमती सामान को अपने कमरे में बड़ा सजा कर रखता है और अपने नौकर से कह देता है, तुम्हें ख़ास तौर पर इस चीज़ का ध्यान रखना है, ध्यान रहे ये टूटे नहीं, ये मुझे बहुत प्यारा है। नौकर कहता है, मालिक मैं पूरा ध्यान रखूँगा, आप चिंता ना करें। अगले दिन वह नौकर पूरे घर की सफाई कर रहा होता है। सफाई करते करते वो सेठ की कीमती चीज़ तक जा पहुंचता है, मतलब सेठ के कमरे में वो पहुंच जाता है और उसकी भी सफाई करने लगता है। सफाई करते वक्त वो कीमती चीज़ नौकर के हाथ से फिसल जाती है और नीचे गिर जाती है। सेठ को ये बात जब पता लगती है, वो नौकर के पास आता है, नौकर को खूब डांटता है, धमकाता है, उसे नौकरी से निकालने की धमकी भी देता है, मगर वो उसे नौकरी से नहीं निकालता, क्योंकि वो जानता था वो नौकर बहुत अच्छा और वफादार है, इसलिए डांट धमका कर वो ये बात ख़त्म कर देता है। सेठ अपनी उस कीमती चीज़ के बारे में सोच सोच कर बहुत दुखी होता है। रात होती है, सेठ अपने कमरे में लेट जाता है। सेठ को अपने कमरे में तो लेट जाता है वो, मगर वो इतना ज़्यादा बेचैन होता होता है ना कि उसको नींद नहीं आती, वो बहुत ही बेचैन होता है। बेचैनी के कारण सेठ अपने कमरे से बाहर निकलता है और देखता है कि उसका जो नौकर है ना वो तो खर्राटे लेकर सो रहा है। वो ये देखकर ना सेठ बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है कि देखो ये कैसे खर्राटे लेकर के सो रहा है, इसको तो कोई चिंता ही नहीं है, इसने मेरी की, कितनी कीमती चीज़ तोड़ दी है। सेठ सोचता है इसने मेरी कीमती चीज़ तोड़ दी, फिर भी कोई चिंता नहीं है, और मुझे देखो कि मुझे यहाँ नींद ही नहीं आ रही है। फिर एक तरकीब आती है, वो सोचता है कि अगले दिन मैं कुछ करूँगा, एक समस्या का ना मैं समाधान निकालूंगा। तो सेठ क्या करता है, वो अपने नौकर के पास जाता है और नौकर से कहता है मुझे बहुत दुख हो रहा है ये बताते हुए कि वह जो कीमती चीज़ कल तुमने तोड़ी थी वह तो तुम्हारे लिए लाया था मैं, मैं चाहता था कि मैं उस चीज़ को तुम्हें उपहार के तौर पर दूं, परंतु अब क्या कर सकते हैं, अब तो वो टूट गई। सेठ की बात सुनकर नौकर को धक्का लगा। नौकर सोचता था कि अरे ये तो सेठ की थी, जब उसने तोड़ी तो फिर उसको थोड़ा तो दुख हुआ था, मगर सेठ की थी तो उसे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। बट जब उसे पता लगा कि सेठ उसके लिए लेकर के आए थे तो उसे लगा कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी, कितनी कीमती चीज़ उसकी हो सकती थी। और अब ये सोच सोच कर वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और रात भर उसको नींद नहीं आई। तो दुख क्या है? दुख तो केवल एक विचार है। दुख कैसे उत्पन्न होता है? अब देखिए, जब चीज़ उसकी, जब उसको लगा ना उसकी खुद की है, जो उसकी खुद की हो सकती थी, वो तो पहले ही टूट गई थी, पर जब उसे पता लगा कि उसकी वो चीज़ हो सकती थी और उसने तोड़ दी तो उसे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। और सेठ के मन से जब ये विचार निकल गया, उसने अपना जो कहते हैं ना बोझा, वो जब नौकर पे डाल दिया सारा का सारा, तो सेठ तो आराम से सो गया और नौकर की रातों की नींद उड़ गई। तो दुख है क्या? दुख तो मात्र एक विचार है और विचार से ज़्यादा कुछ नहीं। अगर आप उस विचार को छोड़ देंगे तो आप खुश हो जाएंगे। आप अपनी लाइफ के बारे में भी सोचिए, कई बार क्या होता है किसी छोटी-छोटी सी चीज़ों को लेकर हम इतने ज़्यादा परेशान होते हैं, फिर हम जब उसे भूल जाते हैं या फिर वो चीज़ ठीक हो जाती है तो बस फुर्र हो जाती है वो, मतलब वो जो ख़राब विचार था या जो बुरी हम सोच रहे थे या हम परेशान हो रहे थे, वो चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं। तो sadness is just a thought and nothing else, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं।